हेलो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं अजवाइन के पराठे। हमने इसके लिए आटा ले लिया है। अब इसमें हम लोग अजवाइन डालेंगे। ये हमने चुटकी भर अजवाइन ले ली है। अब इसमें नमक डालेंगे। इसके बाद हम इसमें देसी घी ऐड करेंगे। आप इसमें ऑयल भी यूज़ कर सकते हो। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स होने के बाद हम लोग इसको पानी से थोड़ा अच्छे से गूँथ लेंगे। एक सॉफ्ट सा डोज तैयार करना है, जैसा हम रोटियों के लिए तैयार करते हैं। देखो ये हमारा आटा रेडी हो गया है। इसको हम 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब इसके बाद हम इसको फिर से अच्छे से गूँथ लेंगे। 10 मिनट के बाद इसमें सॉफ्टनेस आ जाएगी। देखो इसे अच्छे से इसको गूँथ लेंगे। जितना अच्छा गूँथेंगे पराठा उतना ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा। अब इसके हम छोटे-छोटे लोई के टुकड़े बना लेंगे। इसको गोल गोल घुमा के अच्छे से लोई की शेप में रखना है इनको। अब हम इसको बेलेंगे रोटी की तरह। आटे के साथ हम इसको अच्छे से बेल लेंगे। अब ये हमारी रोटी बेल गई है। अब इसमें हम घी लगाएंगे। घी लगाने से क्या होता है, पराठा अंदर से अच्छी तरीके से सिक जाता है। देखो इसको दोनों साइड से फोल्ड करेंगे, इसको साइड से भी फोल्ड कर देंगे। अब इस पे हम सूखा आटा पे लगाएंगे, जिससे बेलने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये देखिए हमारा पराठा बेल गया है। देखो हमारा तवा गर्म हो गया है। हमने इस पर पराठा लग, रख दिया है। हम देखो पराठा भी हमारा नीचे से ऑलमोस्ट सिकने लगा है। इसमें देखो भाप दिख रही है, थोड़ा थोड़ा धुआं उड़ रहा है। देखो पराठा एक साइड से सिक गया है, दूसरी साइड से सिक रहा है। अब फिर इसको पलट के हम इस पर घी लगाएंगे। दोस्तों मैं थोड़ा कम घी यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मुझे ज़्यादा चिकना पसंद नहीं है। आप इसको एक्स्ट्रा भी लगा, अपने अकॉर्डिंग आप इस पर घी या तेल यूज़ कर सकते हो। वाह, देखो कितने अच्छे से फूल गया है पराठा, देखने में भी सुंदर लग रहा है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें।